webinar हाई बेरे बच्चो लास्ट हमने गाता कि भाई कार्वनितना जादा importance क्यूं की स्टडी क्यों की जा रही है ल mismo chapter afin यूण बात हैं क्षे हैं उसका को वैलेंट बॉलते हैं पूरा पूरा लेक्चर में हम समझेंगे बाई यह को वैलेंट बॉंडिंग क्या है इसके दर एलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्ट्चर बहुत सुना रहेगा आपने यह हो सकता है टफ लग रहा होगा है यह तो वह यह सारी चीज़ें क्या है तो उसका को वैलेंट बॉलत है इसकी पहले यह तो समझाइए कि बाइन वालेंगा आप हम शब्लॉंत समंझाने वालें थान संगे अगर बेसिक से समझेगा तो यह चारी चीज़ें बता के कोई मतलब नहीं देखें बच्छों हम जान चुके हैं अभी तक हमको पता है कि टोटल एक सो अट्रव एलिमेंट के डिस्कवरी हो चुके हैं टोटल वन हंड्रेड एलिमेंट्स इजाद हो चुके हैं उस एक सो अट्रव एलिमेंट में हमको कार्वन के बारे में डिसकस करना है तो बच्छों यह एक सो अट्रव एलिमेंट तो आपको याद बिलकुल नहीं करना है तो सर याद क्या करना है कब से बताते आ रहा हूँ इससे पहले पिए मैंने बताये था कि हमको सिर्फ और सिर्फ 1,2,20 elements ही याद रखने एक से लेके 20 बस इतने ही element याद रखने तो उससे पहले आपको क्या-क्या यहाँ पे बेसिक चीज़े रहन में रखना है ताकि आपको कार्बन और कोवालेंट बॉन्ड समझे माई है यादि के कार्बन की बॉन्ड है तो पहले चीज़ है बच्चो अटोमिक नंबर जान दीजें आपे अटोमिक नंबर दूसरी चीज़ है अटोमिक मास नंबर यह तो उतना नहीं लगेगा लेकिन जान लीजे कि अटोमिक मास नंबर के बारे में थोड़ा सा बात कर लेंगे क्या जानेगा उसके बाद हम बात करेंगे वैलंसी की कई बार हमने डिसकसिन किया है एक बार फिर से कर लेंगे कोई दिक्कत नहीं है. मतब वैलंसी एंड यइङ्ट्रोनिक कन्फिगरेशन की बात करेंगे हैं. इलेक्ट्रोनिक कन्फिगरेशन की. देखें तुरह ठाइम लगेगा बच्छो, लेकिन काम की बाते बताएंगे. देखिए, atomic number सबसे पहले समझें, तो बच्चों आपको ये पता होना चाहिए, कि दुनिया में जितने भी element है, हमारा carbon भी element है, हमारा carbon भी element है, वो कैसा element है, non-metallic, non-metallic element, यानि कि carbon एक element है, जो कि non-metal है, ठीक है, हम जानते हैं, अगर नहीं भी जानते हैं, तो यार मैं बता हमें, metallergy के chapter में, metal और non-metal के chapter में, वो already discuss किया, कि metals की property क्या होती है, non-metal की property क्या होती है, पूरा-पूरा discussion किया है, तो खेर, ये carbon हमारा एक non-metallic element है, non-metal भी नहीं जानना है, जाने दो, सिर्फ element, ये तो जानो, element है, ठीक, 180 में से ये carbon एक element है, ठीक, जिसका atomic number 6 होता है, व आप यसे बहुत सारे बच्चे जानते होंगे, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आप लोग अलएडी 9 में पड़े होंगे, मैंने 9 में भी पढ़ा है, लेकिन नहीं पड़ा है, कोई बात नहीं है, सही प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं, आप, सारी बातें बताई जाएंग या जान लीजिए मारकर है नहीं मारकर, इसको हम तोड़ते जाएंगे, तोड़ते जाएंगे, तोड़ते जाएंगे, एक ऐसा वक्त आएगा कि अब हम उसको नहीं तोड़ पाएंगे, उसी को हम लोग बोलते हैं, आटम, यानि कि smallest unit of a particle है, किसे भी पार्टिकल का सबसे छ जिसे मारकर है, इस मारकर के अंदर अर्वो, खर्वो की तादाद में आटम होंगे, जो उनको दिखनी रहे हैं, लेकिन बहुत सारी आटम से यह मिलकर बना है, तो अटम और आटम को जोड़ते जाएंगे, जोड़ते जाएंगे, तब जाके यह मारकर बनेगा, अर्वो, ख अच्छा सा एक्जामपल समझ लीजिए, ठीक है, बात होई गई तो थोड़ा डिटेल में बता ही देता हूं, देखे, माली जीए आपको घर बनाने के लिए, इट बनाने के लिए, इट, इट समझता है ना, ब्रिक, इट जिससे घर बनाते हैं, तो वो जो इट है बच्चो उसको मिनाने के लिए, आग का इस्तमाल होता है, आग में जलाया जाता है, पानी का इस्तमाल होता है, और मिट्टी का, पानी और मिट्टी को मिला के बनाया जाता है, तो तीन चीच से मैनी, पानी, मिट्टी और आग, ठीक है, अब मुझे बताइए कि क्या सिर्फ आग, जो और eat को जब जोड़ेंगे तब घर बनेगा वही कहानी atom की है यानि कि atom को जोड़ते जाएंगे जोड़ते जाएंगे जोड़ते जाएंगे तब कोई भी चीज बनेगी लेकिन उससे का जो छोड़ा टुकरा है electron, proton, neutron वो तीनों मिलके atom बना है तो वो तीनों से कोई भी element नहीं बनेगा इसलिए atom fundamental है समझ गया तो बाई बढ़ाई हो नहीं समझा तो जाने दीजे समझे atom सब किसी का सबसे छोटा पार्ट है अच्छा सर तो वो जो होता और वो spherical होता है सांटिस्टों ने बदाया कि उसका जो shape होता है वो ऐसा गोला होता है spherical ठीक है और उसके अंदर एक और गोला होता है उसका नाम है nucleus क्या नाम है nucleus यानि कि यह जो atom हमारा तीन चीज़ से मिलकर बना है जिसका नाम है electron, proton और neutron क्या नाम है भाई electron, proton, और neutron ये तीनों मिलकर क्या बने हैं ये तीनों से बिंका मिलकर be थकर जाने दी इसके अंबर प्लस इसने बनाया कंई इसके अंदर होता है प्रोटॉन इसके अंदर प्रोटॉन होता है और होता है निव्ट्राइद कि प्रोटॉन जो तैंब इसको पॉ-ॉजिटिव I penser दिखाते कि निव्ट्राइब कोई चार्ज नहीं होता है तो यहाँ पे को चार्जी नहीं है यहाँ प्मश्यर्ज्ब है अब यह एलेक्ट्रों का घड़ है और एलेक्ट्रों पर निगेटिव चार्ट होता है इसे लिए माइनस लिखते हैं और वह यहां पर इसा चक्क्र लगाता रहता है ठीक है ऐसा साइंटिस्टों ने अब्जॉब के यह पूरी-पूरी एटम की कान यह है पिटा हमने और को बोलते है एटमिक नंबर क्याकर सब्सक्रिक अदर कितना प्रोट्टान है कुस म्नेट परोटॉन औहुते हैं गातनी का अगर अलीजान एक प्रोटान है तो डंवेख नमबर एक हो गया दो को गया जितने प्रोड़ाँ होते हैं बचो अत्री है रिक्टान होते हैं यानि कि नंबर आफ्टान्स बग्राबर हुते हैं Number आप अपना भांधा आप रहा कि दिकt नहीं कि मैं इससाफ तो चल रहा हों कि जो तो बच्चा पहली बार देख रहा है उसको भी समझ में तो हो सकता है अगर आपको पता होगा आपको बोर होगा तो आपको स्किप कर देना तो नमबर आफ प्रोटांट से बराबर होंगे नमबर आफ एलेक्टांट्स की अच्छा सब ठीक है मतलब जितने प्रोडान उतनी ए आप सबका एक ar bodies सब के अंदर जैसे हाईडरोजन के अंदर है possible के एक प्रटान होता है देटा मज़ाइक इंडर ट Death tooriatagen से प्रोटोन हो गया सिलिकॉन हो गया फॉसके बाद हमारा कैल्सियम हो गया इतना ही आपको याद रखना है और मैंने आपको periodic classification वाला chapter पढ़ाया है ठीक है उसमें मैंने बनाया भी था यह ठीक है नहीं पढ़ाया है नहीं बनाया कोई मसला नहीं है कोई बात नहीं है ठीक है हम अभी मैं बता देता हूं देखिए यह हमारा इस यह जो है लाइन इसको हम लोग पिरियेड बोलते हैं पिरियेड यह हो गया पिरियेड वन इसको पिरियेड टू को बोलते हैं पिरियेड पिरियेड वन पिरियेड टू पिरियेड थ्री पिरियेड फॉर ऐसा उन्हो हमारा चम्सक्देटर है इस बोल्टर है ज़ाया तर फोकस्द जो है ना कार्बन पहीं करना है हमारे में कर बने जद्धकेव अग्सिट्थर में इसमें दसाशन देखने मिलेगा फ्लूरीन देखने मिले। ठीक यह मतब ज़ाया तर सब्सक्राइब मेड़रे किलोरीन बिरोमीन आयोडीन फ्लोरीन अरॉैंael नौटेय। और चलिए यहां जान दीजी अब अच्छा सर ध्यान दे रहे हैं ना दे रहे हैं अच्छा ठीक 20 elements हो गएं carbon की बात कर रहे हैं atomic number जो है समझ में आ गया क्या है अब atomic mass number देख लेते हैं atomic number सबको समझ में आगा यस सर अ atomic mass number बेटा होता है proton और neutron के जोड को बोलते हैं atomic mass इilo microbius और ये carbon का reflection है तो carbon के अंदर में six protons अधीर six protons और neutron आपको याँने रखना है कितनी होते हैं मैं बता दे ले रहा हूं कि कि किसके अंदर carbon के अंदर मैं carbon की बात करूं यहां पर लिखता उप carbon की बात करूं तो six proton होते हैं और six neutron होते हैं िसलिए उसका atomic mass नमबर 12 जाएगा यानि कि यह होग इसका atomic mass number तो अगर कोई पूछे atomic mass number क्या होता है तो आप बोलता है number of protons plus number of neutrons the algebraic sum of number of protons and neutrons कितने proton कि टो नीट्रोन है उसके जोड़को हम लोग atomic mass number अभी carbon का atomic number six होता है मतलब इसके अंदर proton six मतलब इसके अंदर proton six सिक्स मतलब इसके अंदर एलेक्ट्रों भी सिक्स के लिए रहे यह सर आपने यह भी बता है कि इसका अटमिक मास नंबर जो होता है वो ट्वैल होता है ठीक है कोई अगर हम यहां पर देखें तो यह हमारे सेकंड पिरियड में आता है सिकंड पिरियड और बच्चों यह नहीं समझा जाने दो इस लेसन में इसका कोई कामी नहीं है तो बता दिया एक्स्टा इंफर्मेशन है ना एक्स्टा इंफर्मेशन देने की आदत सी हो गई है थोड़ी से तो प्लस इक्स ठीक है इसके अंदर प्रोटॉन छे होती है अच्छों अभी देखिए अभी पहले इलेक्ट्रों कहां से दिखाया जाता है एलेक्ट्रों को डिस्ट्रिबूट किया जाता है बहुत है कि कहां से एलेक्ट्रों भी है एनेरजी लेवल ठीक है शेल मत्दब यार घर एलेक्ट्रॉन के रहने की जगें जैसे देखिए यह हमारा यह मैं बना रहा हूं यह हमारा हो इसको बोलते हैं लोग पहला है यह निकलियस है यह तो बच्चा निकलियस है यह पहला से इसका नाम है रखा गया उन्होंने रखा के क्या लेना देना यार के रहे एल रहे एम रहे मार्कर चेंज कर लेता हूं ताकि सुन्दर सुन्दर लिखा हुआ दिखाई दे के चीक है दूसरा जो है वो शेल है तीसरा है एम चौथा है एम अरे वाह बड़ा चब बना लिए सर आप तो हाँ प्रैक्टिस सतंगे एम अनगनश है उस सर्फ दो हीस्ता अच्छा सब्सक्राइब करी उससे जैदा नहीं। सिर्फ दो अच्छा सकते यह अच्छा थाचा तो इंटू एंटू एन पिरिया तू इंटू पोर का स्क्वेर फॉर वर्फोर गार शिक्स्टी तू थर्टी तू थर्टी टू रख सकते हैं अच्छा सर ऐसा है यस ऐसा है लेकिन अभी याद रखें का बच्चों जो हमारा तीसरा थर्ड और फॉर्थ जापे थौड और फॉर्थ के पिरिडिके जो एलिमें हिं विल्ड फॉर्थ में भी आठीज रखते पूर्थ में अठीट रखते हैं सेर आप जो बोर रहा हूँ समझ में नहीं आ रहा हैaaaa अच्छा ठीक है अभी समझेगेगा आप performance और शल्कविस ऐसे में सब्णक एलमन मतब् Gal 뭇या च्व्क हाल है इसमें रिकम इलेक्टॉन यह बड़ा सा घर इसने जदा एलेक्टॉन और बड़ा और जदा और बड़ा ठीक है अभी देखिए अब देखिए अब देखिए अब है कार्बन येस अटमीक नमबर है और प्रोटाउन बिचान यहां पर टू है कितना बचा प्लाओं सब्सक्राइब गए क्तना इसमें इसमें लुपर इसमें और एक्टान ड़क्ते अरिक अब कितना जरूवात है 2 तो हमने लगता है चार ही जरुवात है चार रख दो एक दो थी इन चार कूल बोलेगा सरद मुझे रहां रखना है यहां रख दो कोई धिक्कत नहीं है लेकिन नियूद तो यानि के सिक लिखते हैं तो यानि के इसको उलीट अन्फिगरेशन 2 क्वेम और एवयले में इसका मतलब है के वाले में दू और चो बाहर के इसको मुलते हैं वैलेंश ट्रांस औ किमिये खने एको बहले आडधेंट ऐसके वैलेंस एलेक्टरों कि प्यूंट कुत न सकति असफॉर में यह संगी के अभी देखिए जो हमारे महारती है यहां पे हीलियम नीयोन यहीं वाले आरगों दिख रहा है यहां पे क्रिप्ट आप बच्छो यहां पे नीचे लिखो लिख दो लिग देता हूं जैना रेडान एंड़ने सन यह ना मार्केट में ठीक है यह मार्केट में नाइ स्क्राइश नहीं हैं जादा इनफर्मेशन अबon यहां यह लिए यह झ्युक्त लेगने चैना इस ही लिए चले इसका बनाईए है यह लिए Merci हPS लोता है जितना इसमें चाहिए च स Matthew चले इसका बनाई यह सहरे रिया नुपलियस यह पहला के कि दो अटमिक नंबर टु बतब प्रोटॉन भी टू मतब इलेक्ट्रोन भी टू तो नीके दोबर सकते हैं यह सब्सक्राइब और डाल दिया यह सब्सक्राइब दो पहले में कि दाव इसे डिया तो पूरी तरह भर गिया है अच्छा चलिए दूसरा देखते हैं यह बटा है नियॉन का अटमिक नंबर होता है 10 कितना होता है यहां पर लिखते हो नियॉन का होता है नीचे लिख दूगा नियॉन का 10 यहां लिखते हो नियॉन का होता है 10 ठीक यह हमारा पहला से कितना बढ़ सकते हैं दो बढ़ सकते हैं कितना ब यह वागा पहला दोगढक जो ना वढोंके घ्टीन AH हो गया तो तीसरे पितना पढ़न सकते हैं गॉटू गुटल के ऑब किना जो भी हैं उसके नीचे जो भी एक लेकिन इसको लेकिसे प्रता नार्फ हुगे त्सकोटेद उसको इसको कॉलते हैं हाँ, क्या बोलते हैं, Octate, Octate पुरा करते हैं, या यह जो भी है न इसलिन को बोलते है Novel Gas, Novel Gas, मतलब इसके Outermost Cell, बाहर के जो Shell है, पूरी तोरा भढ़े रहते हैं, Full Filled रहते हैं, यादि कि हर Cell ऐसा बोल सकते हैं, कि हर Cell इसका फिल्ड लेता है, जितना capacity है फिल्ड लेता है, या आप बोलो outer most cell में हमेशा 8 electron लेते हैं, बाहर के cell में हमेशा 8 electron लेते हैं 8 octet, और वो novel है, मतलब वो किसी से reaction नहीं करता है अगर किसी के बीच में bond बन रहा है, किसी के बीच में reaction हो रहा है मतलब उन दोनों को एक दूसरी की जरूरत है ठीक है, तभी reaction हो रहा है participate करते है reaction में क्यों? ताकि वो stable हो जाए, आपस में जब reaction करने है आपस में जब bonding हो जाए, तो वो जादा stable हो जाएगा, जादा अच्छे हो जाएगा हर कोई element reaction करता है इनको छोड़के, इनको छोड़के सब reaction करता है क्योंकि ये octet complete किये हुए रहते है इनका जो है इनके electrons पूरी तो भड़े हुए होते है ये octet complete किये रहते है दिखा गया कि इनमें पहले तो observe कि भाई, ये किसी से reaction ने करने है पता गया क्यों भाई, जखा गया भाई ये octet सबके last में 8-8-8-8 electrons है तो एक Lewis नाम के scientist ते लोंने बोल दिया octet rule, octet rule मतलब हर एक element क्यों reaction करता है ताकि वो भी इन जैसा बन जाए समझ जाओ ना ये हमारे अंबानी साह है है ना यानि के बहुत पहुचे लें ये हर कोई चाता है ना हर आदमी चाता है हर लड़का चाता है उसको प्यारी प्यारी गोरी गोरी कुप सर्थ कुप सर्थ है ना रगी मिले हर सर क्या बोलने आप समझो कि ये इनको मिली है प्यारी गोरी गोरी सब मिलिये तो यह भी ऐल्लिमेंट्स चाहते हैं असे संफीर हो ना और इस्टेबल उने का कन फिच आइन इसी को बोलता है कन फिच मत अलेंटएंटान का रिपेसेंटेशं आपी सब भेटाएंड Rip oss तो stable होने का configuration ये है तो हर कोई चाहता है कि मैं भी stable configuration हो जाऊंँ मैं भी stable के जैसा हो जाऊंँ जैसे ये stable है इसको हम बोलते है stable configuration stable configuration और stable configuration किसका है वो है हमारे novel gas का इसी दे इसको novel gas configuration भी बोलते है तो हर एक element चाहता है कि novel gas के जैसा configuration कर ले उसके जैसा octate complete कर ले helium को छोड़के बच्चो helium duplicate करता है helium blast में दो ही electron इस पूरे group में सिर्फ helium duplicate करता है बाकि सब octate करते है दों को बुलने है duplate तो hydrogen और lithium ये दोनो ऐसे element है जो duplicate करना चाहते हैं बाकि सब के सब octate करना चाहते है अच्छा हो तो अभी देखिए अब बात को समझे अब ये हमारा carbon है इसको भी होना है stable इसको भी चाहिए गोरी गोरी तो भाई इसको भी stable होना है यादान दीजे इसको भी stable होना है तो ये क्या करेगा बनने के लिए देखिए इसके valence shell में कितने electron है 4 electron है एक दो तीन और चान चार एलेक्टरन है तन है तो बताओ यह Octate complete करने के लिए आगा सकता है अगर इसके पास चार और आजाए इसके पास चार और आजाए तो क्या होगा तो कैसा बन जाएगा किसा बन जाएगा धानी नियॉन ये नियॉन है टू और लास्ट में इसके 8 है यानि कि neon की जैसा बन जाएगा एक काम करो बच्छों इसका screenshot लो दाकि मैं ये चीज़ों को raise करके explain करूँ अच्छे से ये फटाक से screenshot लो एक बिनिट में done चलो ओके चलिए अब देखें जो carbon है हमारा उसका atomic number 6 है अब 6 protons और 6 electrons ये बच्छों हमारा nucleus ये है K shell और ये हो गया हमारा L shell अब ही बताएगे के में कितने electron है सर के में 2 electron ठीक 6 है ना 6 है टूटल 6 है ये 2 और L की का पेस्टिटी 8 है और हमको चाहिए 4 ये 4 electron यानि कि इसका electronic configuration 2,4 है इसको भी update करना है करना है करना है कि नहीं करना है हर एक element चाहता है क्यों complete करें ताकि वह स्टैपल हो जाए और इसी लिए वह एक दूसरे से एक atom किसी element का मालोई carbon है या किसी का ये hydrogen है या ये hydrogen और ये oxygen है अगर ये दोनों आपस में react कर रहे हैं आपस में जुड़ रहे हैं आपस में जुड़ रहे हैं यहने के bond बनाना जिसको हम बोलते हैं क्यों बनते हैं भाई ताकि वह stable हो जाए ये भी stable हो जाए वो भी stable हो है नहीं आदों का तो भी कोई बात नहीं है sodium जिसका atomic number 11 होता है chlorine जिसका atomic number 17 होता है अगर हम sodium बनाया sodium को अहां बटाइब 2,8 और यहां पर वन ख्लोरीन की बात करें 2,8 ठीक है और 7 1 2 3 4 5 6 7 7 इना दो कि क्योंको की कापसेटी टू एल की कापसेटी एट होती है कि में अध्यूम दो बर सकते हैं अलम एक्शम एट एम में में अध्यूम हैटीं तो दो को नाम सम्क्वाइट इस में दो बड़ा इसमें आठ आपको साथ ही चाहिए साथ यानि कि 2,8,7 के में 2L में 8 में 7 उसी तरह का 2,8,1 के में 2L में 8 और है अभी देखिए बच्चों इसको अक्टेट कंप्लीट करने के लिए दो को लास्ट में क्या है वन एलेक्टॉन अगर यह वन किसी को दे दे तो बहुत आसानी सब्सक्राइब कर लेगा और इसके एक देना बहुत आसान बात है यार इसली देगा लूस करें और यहां पे इस गया लेकिन इसको चाहिए तो एक आराम से सौटियम डेरा है तो सोटियम अगर एक देगा तो यह भी और यह यह चला जाता है है माल लो इसका यहां पर बना रहा हूं तो यह करते हैं और इस तरह कि जो बनते हैं को बोलते हैं दो Rock अबलाइब प्रोड़ों गया रहा और इलेक्ट वी ग्यारह अब एक क्लोरीन पहले था अब उसने यह एक ऐलेक्ट रोगें किया ना एक आडमिक नमर शोनिक नॉइन दीन और यह लेक्ट्राओं विसमें तिन ता लेकिन एक जब इसने गिन गया तो यह हो गया 18 एक एलेक्ट्रों ज्यादा एलेक्ट्रों को माइनस से दिखाते तो यह हो जाएगा यह एल मीनस तो यह एने प्लैस और आपस में जूड़ गे और इस लिए पॉजिटिव चार्ट और निगटिव चार्ट इसको बढ़ते आएंज आटम electron को loss कर देता है तो वो cation कहलाता है कोई atom electron को gain कर लेता है तो उसको anion कहते है cation और anion तो यह ions है तो ions आपस में binding की आपस में bond बनाए bond बनाए मतलब जूड़ गए bond का मतलब क्या होता है bond का मतलब भी होता है attractive force यह जो bond है इसका मतलब भी होता है force of attraction कि कोई भी केमिकल बॉन क्या होता हैं एक है कि आठ्रेक्षिन का फोर्स का फोर्स它 ना दुनों के बीच में एक आत्रेक्षिन है जो परसी और हमगों बहुत जबू के procs वो इस नहीं है पूर उसको अलेक्रोन के सब्सक्राइब कर दिया तो इस तरह भी बाउंड को बोलते हैं आयोनिक बॉंड ठीक यह यह बंदा है जो गेन कर रहा है ना यह यह बैंकर रहा है और यह लूस कर रहा है तो इनके बीच में एनरजी जाधा लगती इसको तोड़ने यहां पर जो बॉंडिंग बनाया विटा एक्जाम्ब को तरफे अगर आप किसी भीकारियों को पैसे दोगे तो क्या उससे पैसे मांगोगे वापस नहीं मांगो नहीं उनके और मेरे बीच का जो बॉंड बिल्कुल अलग वह आसानी से तूटे गा नहीं कर लो कि मैं यह नही कि देखो आयक बंड कबनता है जब एक मिटल हो और एक दोलो म्मट मनता है वांड जो है अगर बॉनक का समझुका था हूं यह कोई अटम यह कोई आटम है दूसरा कोई आटम है उसी relationship को हम लोग बोलते हैं bond, जैसे हमारे mom, dad के बीच में एक bonding है, दोनों husband, wife है, उनके बीच में एक relation है, their married husband, wife की bonding है, इसलिए वो दोनों आपस में जूटे हुए, दोनों के बीच में attraction force है, बच्छों, तो बिलकुल यहां पे भी A और B के बीच में bond बना, इसी को बोलते है Force of attraction और bonding, तो bonding बिटा, क्योंकि हम जानते हैं, metal और non-metal, यही जातर bonding बनाते हैं, तो दो चीजें, एक तो metal और non-metal अपस में bond बनाएं, तो इस bond को हम लोग बोलते हैं, Ionic bond, Ionic bond, दूसरा तरीका, metal और metal आपस में bond बनाएं, तो इसको बोलते हैं, Metallic Bond, जो हमको जानना भी नह तुक रहा है उसके दर बहुत सब्सक्राइब करने वाले उनको किसी चीज़ के जरूवत नहीं है तो एक दुसरे को पर सकॉंपेटिशन करेंगे नौमल बांड है तीसा तो करेंगे तो इसका नौन मेटल की बीच मेला गलग मेटल दूसरा नौन मेटल नौन मेटल जब नौन कोवालन बॉन क्या वही तो पढ़ रहा है तो पढ़ेंगे पढ़ेंगे अभी आईनिक बॉन समझ भी पहले भी पढ़ रखा हमने तो हमको बस यह दोनों की बारे में जानना है इसके बारे में मेटल स्वाले चैप्टर इम अच्छे दिखा था और अभी भी मैंने बता दि अब आप खुद बताइए मुझे सैवन गेन करेगा कि एक लूज करेगा सैवन को गेन करना सैवन को लेना इतना असान नहीं को देगा ने इसको सब्सक्राइब लेकिन एक आसानी से लूज कर गे इसको होना एस्टेबल एक और अच्छे से इस्टेबल हो जाएगा तो यह एक नूस कर देगा उसी तरव मानों लों मैगनेशियम का ट्वैल मोता है फटा यह सोडियम का है यह मैगनेशियम तो इसका क्या हो दू एट यहाँ पे टू अब लेक्टरॉन को देना थोड़ा क्या इससे अगर इससे कंपेर करें तो थोड़ा सा मुस्किन लोगा लेकिन लेकिन अगर बात करें चार की तो चार फंस जाता है वहाँ पर जो यहाँ पर मैं डिस्क्स करने वाला हूँ चार करें मैं डिस्क्स करने वाला हूँ तो जब भी metal में होता है valence electron 1, 2, 3 और वो हमेशा electron को lose करेंगे electron को lose करेंगे electron को lose करेंगे यह बात को ध्यान तकना पर जो लिख रहा हूँ और बनाएंगे ionic bond और बनाएंगे ionic bond किसके साथ बनाएंगे non metal के साथ यह निके metal और non metal के साथ बनेगा यह bond ionic bond अच्छा ऐसा है metal lose करते है और non metal जो है उनके outermost electron में या तो आपको five दिखेंगे या तो six दिखेंगे या तो seven दिखेंगे और इसी लिए वो electron को gain करते हैं सर एक बार इसका भी example लीजे ना लीजे ना अच्छा बटा देखें ऑक्सिजन का आट होता है हां सर तो पैटा टू, कामा इस लिखें करो पहले में टू दूस्रे में 6 1 2 3 4 5 6 कि दर भी माना नहीं इहां भी तू वन टू टू चिक सक से ना चग्म दूसैना सर 1 2 3 4 5 6 3 2 यए ऐच सार बार गेंतल अगर कर लेगा गजए वह अगर हो देना आसान नहीं तो यह करेगा दो यह क्या करने की या लूज करने की जो क्या करने के लिए to attain novel gas configuration novel gas के जैसा बनने के लिए वो कितना देगा या कितना लेगा वही या कितना share करेगा वही हमारा क्या होता है valency होता है चाहिए तो लिख ले ना the combining capacity of an element of an atom to lose or gain or sharing the electrons to attain novel gas configuration इसी को हम बोलते है valency कितना वो दे सकता है या ले सकता है इसकी valency 1 यह दो लूस कर देगा अग्रिट करने के लिए इसकी valency 2 यह 3 लूस कर लेगा इसकी valency 3 तो अब यह देखे हां पर 2,6 यह दो गेन करेगा तो इसकी valency भी 2 लेकिन माइनस में क्योंकि गेन किया तो खेंट चुप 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 टू इसकी valency 2 लेकिन करना आसान तो यह दो पांच लॉस करेगा पाँच बड़ा अमांट इथरी से तो पाँच लॉस करेगा त्री गेंगा जली पताईए सर 3 लेकिन करेगा तो वैलेंसी 3 लेकिन क एक्ट्री जय है च्छ केंगा क्रिय करेगा अच्छा समझ गया तो इसकी लेंसी लेंसी 3 लो ग कि क्यूं इसको सिर्फ एक चाहिए आप्याप्त आधने कैर यह चीन कर रहें जृ हूं भिएन कर इसको एक चाहिए तो यह सबसे ज्यादा हावी होगा लेकिन क्या करना पसंद करेंगे और यह लूज करेंगा और यही दोनों मिलके क्या बनाते हैं आयूनिक बांड आयूनिक बांड अच्छा तो या तो वो गेंगे या तो वो एलेक्ट्रॉन का गेंगे गेंगे जब आपस में बनाएंगे नोन वह हमेशा रिंग करते हैं अगर के साथ žढेंगे तो लेना पूस्ट कीन करेंगे और दूंआ मेटल के साथ जुड़ जाएंगे तो शेरिंग करना पसंद करेंगे सर अब समझाइए न अच्छा तो बहुत इतल में अच्छा तुरा टाइम लोंगा लेकिन बहुत पताऊंगा ज्यांदेश यह सर अभी यह जो हमारा कार्बन है इसके पास दो रास्ति पहला या तो यह चा सनः दो रहता तो आप बोलते सर्थ जिस लेना असल नहीं है दो देना असल लेकिन यहां पर नमबर यकार जब क्या होगा तो इसके पास एक रास्ता यह एक दो तीन चार्व एक्स्टर को निकाल दें तो कैसा बन जाएगा तो हीलियूम के जैसा हीलियम का यहां बनाया यहां से निकल गए तो यह क्या कर लेगा डूपलेट कंप्लेट कर लेगा और यह बन जाएगा हिलियम के जैसा ठीक है कैसा हिलियम के जैसा तो पहला तरीका क्या है कहां पे लिखू मैं यहां पे लिखता हूं ठीक है फास्ट वे फास्ट रूट पहला रूट है कि यह क्या कर लूज फॉर एलेक्टोन्स चार एलेक्टोन को लॉस कर देगा और कैसा बन जाएका हीलियम के जैसा है हीलियम के जैसा हाँ अच्छा है कैसे करेगा देखिए यह यहाँ बच्छों तो सबसे पहले चीज़ यहाँ पे जोई तो यहां पर यहां पर रूट एलेक्ट्रोन को वो लॉस करेगा तो अभी हाप इसका साइज पहले से छोटा होता है कर्वन का साइज ज्यादा बड़ा नहीं बहुत चोटा साइज है तो यहां से अलेक्ट्रॉन निकालना आसान नहीं होता है लेकिन माल देजे आपने वो उसको आसान कर दिया यहाद रखेगा कि अगर एलेक्ट्रॉन को आप लूस कर रहे हैं तो आपको एनर्जी की रिक्वा ठीक एनर्जी देनी पड़ेगी जो मागए लाच कर देगा एक एलेक्टान को लॉस कर देगा यहां पे कितने प्रोटान हैं सिक्स प्रोटान आप एलेक्टान की कम हो गया और प्रोटान एक ज्यादा है Electrons के मुकाबरी देख नो Electron अब 5 है और proton 6 है मतब एक proton जादा उसी को लिखते है C plus यहनिके C पे एक proton जादा अच्छा मालेजी आपने वो energy लगा दी और उस एक electron को निकाल दिया जबकि possible नहीं लेकिन चलो आपने कर दिया ठीक तो जब एक electron निकलेगा जाएगा तो इसका size जो है ना इसका size और छोटा हो जाएगा देख तो पहले से छोटा था बिखर से इसका size और छोटा हो गया ओर छोटा हो बशो कर रहे हो मैं यहाँ पर लेगता हुआ क्षों पहला रिकॉयड पहला कि यह एक electron को लिया तो क्या हो गया बच्चों निट पॉजिटिव चार्ज ने पॉजिटिव चार्ज गोर्स ओन टो आ है कि पोजिटिव चार्ज बढ़ने लग गया प्रोटोन हो अब देखर अप एक और इक तो आपने sizes का छोटा होगा यहां पर कितने बचें वान टू थ्री फोर थे आपने एक निकाल दिया अब आप एक और निकाल दिया अब छे लोग कितने को खीच रहे चार को खीच रहे अब और फाइच छोटा होगा पहले बाद तो उसको आपने दे दिया वह एनर्जी और इसको बना दिया आपने चीट प्लस यानिके दो दो इलेक्ट्रों निकाल लिए अब यहां पर दो ही एलेक्ट्रों बचा है तो अब यह और खीचेगा और इसका साइज जो है बच्छो इसका साइज और छोटा होगा चलिए साइज और छोटा होगिया ठीक है कितने एलेक्ट्रों थे बच्छे थे दो निकाल गया ठीक है आप क्या कर रहे हो क्योंकि आपको हीलिम के जैसा बना भाई चार एलेक्ट्रों देने पड़ेंगे और एनर्जी बहां दला गिदो जिसे से एलेक्ट्रों एक काम कर लिया कि भाई तीन बहुत जोदा एनर्जी लगाई और आपने इसको बना दिया सी थ्री प्लस है कि अब एलेक्ट्रों टूटल कितने बचे यह भी निकल गया अब बचे टूटल एलेक्ट्रों थ्री छे लोग तीन लोगों खीच कि मिचे सुचो साइज और जदद जोटा हो गया अब लास्ट में जो एक एलेक्ट्रों बचाता अब आप यह भी निकाल रहे हो तो यह सेल ही खतम देखो यह सेल ही नहीं बचेगा यह पूरी तरफ हीलियम बन जाएगा यानि कि आपने इसको बना दिया क्या सी फॉर प्लस ठीक तो आप क्या देख रहे हो कि वाई नेट पॉजिटिव चार्ज गोज उन किरिजिक देखो ना पॉजिटिव चार्ज दीरे दीरे बढ़ता ही जा रहा है कि पहले 65 थे फिर 64 फिर 63 फिर 62 है कि लास्ट में टूई बचाना तो इस तरह एलेक्ट्रॉंस कम होते गाएं दो ही बचे और प्रोटॉन का जो है न होटा नहां स्मॉल साइज और आप वोल दोगे हाइई पॉसेटिव एट चार्ज पॉजीटिम answer ज़्ादा आधा ही हो गया और स्का साहिझ छोटव और यहां पादिव चार्ज तो बड़ी रहा है प्लस इटिडिक वार्गार्टिक requires more energy बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए चिक है विच इस लाट पॉसिबल तो इस डिफिकल्ट यह बहुत ज्यादा डिफिकल्ट टास्क है इस डिफिकल्ट टास्क फॉर कार्बन एडम के लिए यह काम करना पॉसिबल नहीं है देखो न वाई इतना साइज छोटा हो गया इसका और छे प्रोटन है और उपर में दो ही एलेक्टोन है ठीक है तो यह पॉसिबल नहीं है कि हम सबसे बहुत हम इतनी इनर्जी दे ही नहीं पाएंगे एक एलेक्ट X2 in this form यह स्ट्ञेल हैं जोमकरी है कि यह नहीं पाएगा पॉसिबल है रस्ता अपना इसके लिए फॉसिबलшей नहीं है अच्छो दूसरा रास्ता का है सेकेंड रूट अगर सेकेंड रूट की मैं बात करूं कारबन के लिए सेकेंड रूट तो यह चाहेगा देखो न यह हमारा निकलियस इसमें दो एलेक्टरॉन बच्छो और सर इसमें 4 एलेक्टरॉन अगर चार और मिल जाए तो क्या बन लेगा ओटेट मतलब सर इटकेंगें फूर एलेक्टरॉन और कैसा बन जाएगा नियौन के जाएसा दो यह नियौन है तो जब एक एक लेगा ठीक है मालेज़े आपने इस क्या कर दिया एक लेक्टान गई कर वाद लीक तो क्या बनेगा यह C- nine ऐब लुख किर माइनस प्रोट सेद है और एक्छ बढोट रहाए तो यह धी इंद झाज कभी हट्रेक्षिन क्या बोलने सर क्या बोलने हैं बोलो कभी वे एट्रेक्शन बॉआईज और गल्स में नहीं होता है तो यह दोनों दूर भागेंगे, रिपल्सन होगा एक हगना चाहेंगे, तो यहां पर पैदा होगा ृपल्सन नियसं अब इन बसेद को हमों करना पादेगा इस शाटम्रित अब यह कोर्मेंट होगी मतलब एनर्जी इस रिक्वाइड एनर्जी इस रिक्वाइड है कि नी तो अवरकम रिपल्ष एन एनर्जी की जरुवत होगी ताकि रिपल्ष नाटे और फिर क्या होगा भाई साइज जो वह बड़ा होने लगेगा और निगेटिव चाइगा आपके बोलू के नेट निगेटिव चार्ज फिर इसका रहेगा अब इसका साइज यह फिर एक और एलेक्ट्राम सी थ्री माइनस अब और साइज बढ़ा हो गया थोड़ा से एक फोर फोर माइनस दोगा तो साइज इसका बढ़ा हो जाएगा तो आप क्या बोल दो कि साइज बढ़ा हो गया निट निगेटिव चार्ज गोजर इनक्रिस यह भी पॉसिबल नहीं ज नहीं है अगर मैं स्टेबल की बात करूं तो नहीं है हमारे पास अतनी एनर्जी नहीं है कि हम इसके रिपल्सन को रोब पाए नहीं दे पाएंगे या हमने दे भी दिया तो निगेटिव चार्ज इतना बढ़ जाएगा इतना बढ़ जाएगा कि ये छे एलेक्ट्रॉन तो कहीं किके मैं क्वाई तो इसका नहीं होगा तो आप साइब देना कि इसका बहुत साइब छोटा होता है यड़ пожब आ यह वी रास्ता नहीं अपना अहेगा अर्यार डाय में personnage ऐसे ऐली olduğ जिसके वैलन्स एलेक्टॉन पे चार होंगे तो वूरा रास्ता अपनाएगा और वू रास्ता है शेरिग मांडोली करना चलो मिल बाट के खाते हैं जैसे माली जै आप अप के पास पास यूरपा यह हैं अच É clear सब्सक्राइब करेंगे फिर इसके बाद दोनों लोग खाएंगे और दोनों लोग की भूप मिट जाएगी एक ज्यादा खाली है मेरा दो लड़ाई मत कर लेना वैसे इनकी बॉंडिंग भूत कमजोर होती है जल्दी तूट जाती है क्योंकि शेरिंग से हुआ ना चार वाले तो पूरे पूरे शेर ही करेंगे बागी कुछ ने करेंगे कोई रास्ता नहीं है एक अज तीसरा रास्ता किया करेंगा शेरिंग लेकिन तीसरा रास्ता मैं कारवन से नहीं बता हूं पहले मैं दूसरे अटम 2017 की तो मैं ले रहा हूँ एचू मौलीकूल का ॹ्फ हाइदोजटन होता है शाथ में नहीं होता है हमीसा डाय इसलिए एच्टू एच्टू लिगते तो ये एक हइड्रोज़न है इसका इग्ता हाइदोजन का इसका ह। इताफ वैर नमम्बर यह उद कडिर के एडेक्ट्रP होगां तो सर इसके पास एक ही ऐलेक्ट्रोन विच्ट इसके पास इक एटरौनाइक बनाया हूँ एक मिनटा सा मिस्टेक हो गया यह यहां पे और यह यहां पे ऐसे बना देता है यह इसको करीब यहां भी लाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं यह आपका भी है यह मेरा भी है अब देहां दीजिए यह वेला सरकल देखिए यह दोनों एलेक्ट्रों के अंदर आ रहे हैं यह वेला सरकल देखिए दोनों एलेक् यह इसने भी दूपलेट कर लिया इसने भी डूपलेट कर लिया दोनों ने मांडोली कर लिया और यही बनाया बॉन्ड जिसको मोथे को वाइलेंट पॉंड त्या जो हुआ अच्छा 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 इक फिर से बता हूँ ना आच्छा ठीक है बता रहा हूं देखो है यह हैं यह.डॉट यह.डॉत लुइस बूट रहा हुं यह.डॉट यह.डॉट एक एक संटी दिचिव का नाम था है लूइस हुआ नाम था है यह, अन्यूट बोला यह, कोई भी ऐलमेंट का कर दो यहा जो आजो दिखा दो उसको बोलते लेक्टोंडॉंड तो असलिफों सब्सक्राइब करने नमश्य कितने प्रोटोन 6 एलेक्रन भी कितने 6 लेकिन एलेक्ट्रानी चनफुए कई रिखेशन करीछ थी तो यह दो है यह भी है इसका एलेक्ट्रोन हिस्टोन रिखेशन इसका अथी को मश्युक्राइब अच्छ दू आ। सब्सक्राइब इसको लुइस डॉट से दिखाते हैं इसने पी रखा अपना इलेक्ट्रोन इसने पी रखा अपना इलेक्ट्रोन इसने भी रखा अपना इलेक्ट्रोन इसने पीं कर ल्याइप इसंसे के सर्कर्ल केंदर दो रोचयर कोम आ इसका हम लोग्या को बोलते हैं लूइस इसका हम लोग क्या बोलते हैं इलेक्ट्रॉन डॉट इस्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टन एक्जाम में कई बार आ चुका है और अक्सर आता ही आता है कि भाई इसका इलेक्ट्रॉन डॉट अभी तो हमने बेसिक लिया है हमने भी बहुत सारे का पाउंद देखने वाले हैं तो इसका इलेक्ट्रॉन रट्रॉक्ट्रीक्ट्रफिट्र हमने बना अब इस इजो है नहीं बटा यह दूट तो उसको यह गरता हम एक से लाइन खीश में रिश्टल की बीच में इसलिए शार बनाते थे एज यह हैच और इसे को बोल दिया बाउंड बांड अब अब दोन जो की carbon भी हमारा बनाता है, भी देखने वाले, कुछा कुछा बन बोलता है? covalent bond, covalent bond का definition चीछ है, तो लिकले लेना, the bond which is formed by sharing of two valence electron between two atoms, या में लिख दे रहाओ, में लिख दे रहाओ, क्या covalent bond? the bond, the chemical bond, असा लिकल रो तरह, the chemical bond, the chemical bond which is formed by, जिए फार्म बाइख शेरिंग आफ तू वालने लिक्ट्राण बिद्वेग टू अटम्स किसी दू है अटम्स के बीच में जो व्लबाइख इस एकटों की शेरिग गी उसी को बड़ते कि नहीं कॉए कर दो दूसे थोना एक या याइफ दो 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 से फीर्फीर से पर एक एक किछ धुझा युद लुटन को शेर करके जो वैलन्स और अन्स को यह उसक्वाइब करके लुट? लुट और केमिकल बान विच इस वार्म बाई टू एलेंस थी दो आटम में दो आटम अलग भी ओ सकते हैं तो ये अपना आख है तो यह बनेगा को वेलन बॉलन जो बनेगा बच्छों यहां पिलिगता हूं वह दो सकता है सिमिलर आटम ओफ नोर्म अधर्ट गिवस्ट डिफरेंड अटम दो अलग अलग अटम के बन सकते हैं ना रिद फिस दूम सकते हैं ऑर यह चैसे अटम से सकते हैं से मैंटम सिमिलर क्यों नीकर आओ यार सेम लिखो ना से मैंनल के से मैंटम से भी और अलग से ठिक उसका नाम की हो गया बॉल्ट और यह कौम सा बॉल्ट हो गया को वैलेंट पॉंड चेक है को अभी इस तरह के स्टक्टर को मुँलग बुलते हैं लाइन रुच्रोट इसनगे लोह इस को हम लोगतं लोगा है सिंगल विल्ड इंहें बढ़ाते हैं। सुवenne बॉंड लेकिंव क्या है। यहां पिलिखना के सिंगल बॉण जो रहर बैए बॉले Martin जोड़ा नगा कोने एक जोड़ा दो एक जोड़ा एक टॉच दूच रोगे है तो ना यहां पे दुने मां डॉली कर लिया अच्छा सब बताओ ना कारवन कैसे करता है कारवन कैसे करता है रुकिए ना बहुत जल्दी कर रहे हैं दिखिए भी अभी और एक आध एक्जाम्पल देखते हैं यह रिसकर रहा हूं आप लोग लिख लिया करो स्क्रीन शॉर्ट ले लिया करो और यहां ध्यान दीजे मैं समझ रहा अब कर दो कि आपके बाश बता रहा हूं देखिए बटाख से यह सर्ट चलिए लटू अली कुल करेंगे यह सर्करिए ल यह हमारा सी यह हमारा सी ठीच ज अभी देखिए अधिक लिगान में नमर 17 ऐडमिक नम्बस सेवेंटी तो एट मैं पुरा क्यू बना रहा हूं यार स सभी वैलनेंस उसंद एक टूरीन है एट ट्वेट सेव थैट सेवन जो सबस्टेखानाएं यहां शवाले दोनों को सब्सक्राइब आगाएं यहां पे इसके पास यह पढ़ा रहे निदो टा सक निदा तुछ को इसका इक ली लू इसके पाथ डियान लेकिन अगर इसको ले लिया तो एट हो जाएगा ले.- जाएगा, CL, बांड, CL, यह बांड हो गया, इसको वोगो लाइन structure, इसको इसको उलेकर ओंड श्क्ट्चर, लाइन structure, इसको श्क्राइन एकर रिक्ट्चर, तो उसको डबल बॉण्ट ये ट्रिपल बॉलते हैं अभी हम कारवन का देखे लेते हैं चलिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और आपके लिए कुछ काम दे रहे हैं वह कीजिएगा आप प्लीज किज एगा मनामत किजेगा बच्चों आप उदास मत किजिए एफटू म HOLEKUL का कर लिजेगा बच्चों प्यारे लेश हो आप बहुत अच्छे हैं आप जूरूर करेंगे मुझे भरोसा है ठीक है इसके बाद आप ले लिजे को जो नेत्थे दूसरा को लिजे एच टू ओ एच टू ओ ठीक है आप किजेगा पहले हम सीच कारबन करते हैं पटा कारबन मैंने बनाया कारबन चलो वाइलेंस रिकनों के लिए फोर होते हैं वान टेुट्री कोई एक आटम दूज के मालनों है आप हाईडोजन यह हाईडोजन के पास भी बच्छों एक इलेक्ट्रन होटा है इसका मैं ब्लू पंसे बनारा ऑर क्रॉस से बनारहूं ताकि समझ माया क्या हईडोजन कर ठिक ग्रोंधे दोने करेंगे एक थे यह थोड़ी नहीं करेंगा तो यहां पे क्या रहता है बध्यों एक हाइड्रों एटम भल्कित चार अलग अलग हैड्रोंग एक साथ बड्रिंग करता है चार अलग अब इसके पास भी अपना एक इसके पास भी अपना एक इसके पास भी अपना एक क्रॉस्ट बनाए अब देखो यह है डिजन में भी क्या कर लिया यह है डिजन भी कंप्लीट कर लिया क्या डूएट इसने भी कंप्लीट कर लिया डूएट इसने भी कंप्लीट कर लिया डूएट इसने भी कंप्लीट कर करें तो क्रवन ने क्या कर लिया और हैड़ोगर दो इतो पीडिया ऑपने साथ चार चार एटम को जो चुछ लेकिन बॉलक में वह दुच्छ बन रहा है कुई गिन को मैंने क्रॉस से यहां प यह हैं पर यहां पर यहां यह रिजसट यह है टॉक्ण इसकोक को लाइन इसको लाइन स्टॉक्च्छ तर बाँड है यह दोने मिलके एक वेंड यह दून के बॉंट एक बॉंट यह जोड़ा एक टॉल जो शे रिंग पाड ले लिया है लुड क्या क्या कह लेता है बॉल एक बॉल को फर औरストरां चार उपनाया शेरिंग का मांडूली का कि चलो मांडूली करें याद रखेगा कारवन का एखी नारा क्या नारा आओ आओ मांडूली करें क्या करवन का कारवन का एखी नारा क्या आओ आओ मांडूली करें आओ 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 शेरिंग करें बहुत बढ़ी है चलिए एरस तरी का करते हैं यह फालतु चीज़ों को मुटा देते हैं बहुत काम खतम हो गया इसका सर फालतु मत बोलो ना सब काम की बात तो आपने बताई अच्छा ठीक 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 नाइट्रोजन ले लेता हूं आप मुझे बताईए लिखें होनाइटोजन का 7 होता है यहां पर लिखें है नाइटोजन का 7 होता है ठीक एलेक्रानिक कन्फिक्रेशन सर्क 2,5 तो बताऊ कितने लगाऊ लिखाँ अलेक्राइट्रान 5 है 12345 कहीं भी तुम लास ऐसा कुछ नहीं है कि जैसे मैं यहां पर डाल रहा हो तो वहीं पर यहां दो कोई दिखकत थिए फीके अवडू है किसी का मन करें यहां बना देना कोई प्रालम नहीं है निचे बनाता हूं ही अपर कितने है वलеся Woah ताकि पहचान हो यह hydrogen का है उसको cross से भी बना सकते हैं अप ठीक है hydrogen क्या करना है sir hydrogen को करना है do it duplet देखुँ न वन टू तो यह ले लिया अपना ने लिगा है तो वान टू थी फोर फिर फाइब सिक्स अगर एहां से इसा गुला आई ऐसा गुला बनाए तो देखो वन टू बेटा ये भी है ये भी तो एलेक्टोन है ना ये सर्कल के अंदर ही है ना 1 2 3 4 5 6 6 7 8 अक्टेट क्टेट निट्रोजन कर लिया और हड़ने कर लिया डूपलेट आओ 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 शेरिंग करें यहां पर हाइड्रोजन यहां पर हाइड्रोजन याद रखना इसाब से शेटने करना ठीक है यहां पर बांड बन पन के अपट चू यहां बन रिख दो ना इसको बोलता है यह क्या हो क्या है शेर्ड प्रफ एलेक्टरॉन इसका नाम जानना चाहते हों इसको कभी-कभी ऐसा दिखाते है ऐसा करके इसको बोलता है लोन पेयर एलेक्टरॉन जिसने बॉंडिंग में पाटिसेपेट नहीं किया जो शेर्ड नहीं करता है यहां पर बनने वाला है हमारा कोवलेंट बॉंड उमीद करता हूं आपको कोवलेंट बॉंड बहुत अच्छे समझ में आ रहा है बच्छों यस समझ में आ रहा है फोड़ा थोड़ा और एक्जाम्पल लीजिए है एच्टू ओ का आपको काम दे रहे हैं आप कजिए कीजिएगा प्लीज आप कर लीजिएगा बच्छों यह काम में आपको सौप रहा हूं स्क्रीन शॉट लो फटाक से डन चलो ठीक है आम ले रहे है है ओ टू मॉलीकुल के बीच में ओ टू मॉलीकुल बहुत पकुलर है इससे भी कुश्शन आता है ओ टू मॉलीकुल का देखें यह ऐक्चिज्जन है त यह अभी प्रसक्र का आटोमिक नमबर होता है चैना प्रस सिक्छल में सिक्सले क्यव्याज depends 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 पहीं बना दो, कोई दिक्कत नहीं है बना दिया हम ठीक, जामर जी क्या अब एलेक्ट्रोन के शेरिंग करते हैं तो क्या करते हैं, पहले इसका एक एलेक्ट्रोन उठा लेते हैं यह वाला, यहाँ पे एक डाल देते हैं विचल बाई, एक तुम रखो बाई, और एक मैं रखता हूँ दोनों आपने अपने इलेक्ट्रोन को रखेंगे और दोनों क्या करेंगे, शेर करेंगे ठीक है, बैई, एलेक्ट्रोन को मत रखना वरना को वालेंट बॉन्ड बन जाएंगे अरे सेर अब क्या करें है आप सॉरी बटाब जदे हां दो एलेक्ट्रोन या पर रख दिया आपने 246 चलो आप सदल करते हैं 2466 और करना क्या है और टीट कंप्लीट तो मतलब कहने का मतलब नहीं हो रहा है सर अगर हम ना लेजी हाँ इसको करीब लाएंगे ना इसको तोड़ा यहां पर लखता हूं नहीं नहीं एक पढ़ रहा है अगर मालनों इसको भी ऑसे ले लेगे 2467 और इसको भी यहाँ रख देता हूं ये लू और ऑद देखाए तो 2 468 वाह इस सरकल में तो 2 168 हैं इस सरकल 2468 में तो यह हैंbn kole तो यह दिए करें और एक से करें इक से काम नहीं चला एक जोडे लिक्रोन समयlı काम नहीं चला दो जोडे से शेयर करें आजlideंकरें ईहां पहला है एक वर ही इलिक्टॉन की से ओर है लोग पर एक्टान और यह शेड पर एक्टों कितने बाइब दो बॉंड है ना दो एलेक्ट्रॉन से एक बॉंड बॉंड इसको बोलते हैं लोग डबल बॉंड क्या बच्छो आया समझ में नहीं आया कोई बात नहीं दूसरा देखते तो समझ बाएगा अभी एन थ्री मॉली देखते दो को अभी समय पाएगा एंड ध्यान दीचे आई नो वक्त जाधा हो रहा है लेकिन काम की बाती भी जाधा हो रही है नाइट्रोजन नाइट्रोजन का अट्रोमी के नंबर सेवन होता है टू कॉमा फाइब बैलेंस एलेक्ट्रॉन 5 होता है इसलिए बोल रहा हू समझ में आना चाहिए इसलिए 25 मिनट स्टार्टिंग के 25 मिनट में इलेक्ट्रोनिक कन्फिगरेशन समझाया हूं दोस्त अटोमी की नंबर समझाया हूं क्योंकि यहां पे वही सब लगने वाला है पागल नहीं हूं सब कुछ वापस है पढ़ाया इसी को समझाने के लिए ध्यान दीजी ध्यान फाइब फाइब अच्छा सर फाइब वन टो ट्री फोर फाइब यह से यह सरT रहे बताइए चा Κा करो सर इसने तो एक इलेक्ट्रॉन यहां पर रख दिया है इसको भी बोनों को रखने के लिए चलिए आप भी एक इलेक्ट्रं रखिए मैं भी रंदा वढ़ए यह सर्कल पराया वांट्यूस त्रीफोर फ़ायगा ठीक है यह वाला पराय थेसे सर्कल पने प्यारा प्यारा बने तो प्यारा प्यारा मार्ग्स भी तो मिलेगा ठीक है 1 2 3 4 5 6 नहीं हुआ पूरा आच यह वाला करके देखते हैं 1 2 3 4 5 6 नहीं कम और दो कम दो कम करते हैं चलो एक और सिर करें यह भी बोले चलो एक और सिर करें 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 दो यह वाला सरकल देखो तुमारे समझाने के लिए इसा बनाता हूं यार तो ज़्यादा समझेगा अब इस सब्सक्राइब कर देखे हो 1 2 3 4 5 6 7 अब इसे वाले के अंदर गिनिए 1 2 3 4 5 8 पे इसके अंदर भी तो आ रहा है ना 6 7 7 अच्छा तो 7 ही हो रहे है चलिए एक और कर लेते हैं एक और कर लेती एक और यहां पे कर लिए यह लाभी है अब देखेए 1 2 3 4 5 6 7 8 वाँ सलगे हो गया 1 2 3 4 5 6 7 8 ऑक्ट एट मतब यह एंक के बीच में सबना एक ये वाला ये एक धुनू नहीं एक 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 देना यहां पर देखना नहीं उस सर्प को त्रिपल बाउन्ड में शेरिंग की त्रिपल बॉन्ड त्रीपल बॉल्ड याद रहेगा परका याद रहेगा तो यहाँ पे आपने को एलेंट बांड में दिखा कि कि शेल की ओवर्लापिंग होती है कि शेल की ओवर्लापिंग होती है और कार्बन और कार्बन की अगर आपस में ओवर्लापिंग होती है तो बॉर्डिंग थोरी मजबूत हो जाती है ठीक है तो समझ में आगा बैसेल की क्या हो गई ओवर्लापिंग हो यस सर समझ में आ गया आणुका कर लिया और टूका कर लिया चोलो एक और दो सी टू एस ठोगा सा कठीन है वो करते है चलो सर करओ ना हम रेडी है ऑके बच्छा मैं भी रेडी हो I'm always ready for you आपके लिए ही तो बच्चो में यस सर्च लाइब का देखते हैं न को दिखकत नहीं कि कार्बन डिखने की नम्बर से 6 होता है 2,4 है और फॉर है नाना सर पता हो गया चलिए वन टू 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 करेगा बच्चो आउक्टेट करेगा तो यह वन टू है थ्री फोर फाइब फाइब भी हुआ थ्री और चाहिए सर थ्री फूर फाइब 6 7 8 देखोन अगर ये भी मिल गया तो 8 हो जाएगा अच्छा चलो इस वान 1ट टू ट्री फोर फैफ सिक्स सेबन इट तो काम करते हैं ये कारवन-कारवन-करवन बोलाइब यह सामने रखो यह भी बोल ανα माइब यह यहां से शकतिक है यह होगा ह्जा है ऒरण ट्री फोर फैफिट पिट एप कि देते ते यार को यह यहां पर कैसा बना सिंगल यहां पर कैसा बना यह एक बॉन यह पर यह फिर सिंगल और यह हमारा ओगया लाइन स्ट्रक्शर और यह हमारा हो गया एलेक्टर नॉट इस तरह और आप नहीं पूछे जाएंगे तो प्लीज आप कर लिजएगा अब हम बच्चों बात करेंगे को वैलन कंपॉंड का समझ गया अब बात करने जा रहे हैं को वैलन कंपॉंड कि कि आप सरीय और यह क्या होते हैं कूवैलींट मारकर चलना बंद कर दिया इतनी जल्दी घरबड़ हो जाएगी को वैलेंट कंपॉंड अच्छँ आर्यार मुझ तुम्हें रेट पेसी जरना चीयता अ गोले समक्रेंश चाहिए अरव ऐसा सड़ आइ मड़ंद Hispanic कंपाउण जो क्या बुलूधाँ अब याद रखे का है पच्छो कुएंफ आर्फ इनक पर गीन फालाइ जिस्तर तर gestор हुआ एयुड़ना मेटल्स में आयुणिक कमपाउंड की फोलपर्टी दिए हमने देखा था कि आयुणिक कमपाउंड जो होते हैं मैं यहाई पे एक जगए आयुणिक लिक्षा हूं और एक को वायंट्रीड लिक्राहों दोनों में डिफोर्शन भी आ सकता है जिके आयनिक compound जो होते हैं हमने देखा था बच्चो उम्मुमन solid state में होते हैं अगर हम state की बात करें थोड़ा जगे बनेगा है की नहीं अगर मैं state की बात करूँ कि इस state क्या होगा तो आयनिक हमारे solid state में होते हैं ठीक है जैसे नमक kovalent की बात करें तो बच्चों ये solid भी होते हैं liquid भी होते हैं और gas भी होते हैं जातर अगर दिखा जाए तो liquids and gaseous state भी होते हैं but some of them are some of them are in solid state in solid state जैसे liquid की बात करें तो liquid में मैं यहाँ पे लिखू यहाँ पे जोड़ सा जगे मना कि अगर मैं बच्चों liquid के बात करूँ तो liquid में होता है बच्चों हमारा ether हो गया alcohol हो गया यह सब किसमें होता है liquid के form में होता है benzene हो गया और gas की बात करें तो ethane देखने वाले हम यह सब क्या है compound or covalent compound सब के बारे में discuss करेंगे ether, alcohol, ethane, ethane हो गया methane हो गया है तो methane gas LPG liquid petroleum liquefied petroleum gas, CNG compressed natural gas जो है ना उसमें क्या methane gas है, bio gas उसके बाद कुछ solid होते है like आप ले लो naphthalene ले नो सब सच अच्छा example naphthalene सब ने देखा भी है तो naphthalene solid पे होता है liquid पे होते है gas भी होते है ठीक है पहला point हो गया दूसरा अगर हम बात करें कि भाई यह जो होते है इनकी melting point और boiling point क्या होती है तो देखो, अगर melting point boiling point के बात करेंगे बट्टो बट्टा melting और boiling point की बहुत जादा होती है ionic compound की बहुत जादा क्यों क्योंकि positive और negative के बिच में attraction होता है ना प्लस positive और negative ion की बिच में strong attraction के वज़े से इसकी melting point बहुत जादा होती है जिसे मैं बात करूँ यह हमारा एने सील का बिटा तो एने सील का melting point 800 degree Celsius से भी जादा है कुछ compound का 1400 degree Celsius है यानि के 1000 और 1000 के उपर रहता है melting point और अगर हम इसकी melting point और boiling point की बात करें कौन से temperature पर melt हो जाता है कौन से temperature पर boil हो जाता है तो बच्चों इसका melting and boiling point low होता है याद रखेगा low होता है जो भी कारवन के compound है वो को बान बनाते हैं और उनका ओममन 300 degree Celsius से कम रहता है जिकें लोवर दैन 300 degree Celsius जैसे मैं बात करूं तो इधेन उथेन का या अल्कॉहल का 75 अल्कॉहल का 75 degree Celsius या 77 degree Celsius होता है इतने कम है तो उनके boiling point और melting point जो है बच्चों बहुत ज्यादा कम होता है तो आई निक compound have high melting point and covalent compound has low melting point चीक तीसरा factor यह पहला factor दूसरा factor तीसरा factor तीसरा अगर मैं बात करूं तो conductivity या conductivity conductivity के बात करें तो दे आर very good conductor good conductor in liquid state in molten state बोल दो या aqueous state सर समझा नहीं समझा रहा हूं देखिए क्योंकि इनमें पॉजिटिव चार्ज निगेडिव चार्ज होते हैं तो जैसे हम इसको melt करते हैं पिखल जाते हैं तो पिखलने के बाद यह आयंस दूर दूर हो जाते हैं और जब आयंस रहेंगे प्लस चार्ज माइस चार्ज तो इलेक्ट्रोन बैने लगेगा और यहां पर आयंस प्रिजेंट हैं इसे लिए गुड कंड़क्टर होते हैं यहां से बाद करेंगा ही नहीं लेकिन अगर आप उसको लिकुड सेट में करवर कर दो मिल्ट कर दो पीगला दो या पाणी में डाल दो तो भाई उसके आइंस तूट जाएंगे और वो गुड कंडुक्टर हो जाएगा और अगर इसकी बात करें को वैलिंट की तो भाई यह बैड कंडुक्टर होते हैं जिके जिन्रली जो हमारे को अलेंड कंपाउंड है सीसी आर बैड कंडुक्टर अगर कोई पूछे क्यों भाई तो क्या बोलना क्योंकि इनमें आयंस जो होते हैं वो अपसेंट होते हैं आयंस होते ही नहीं है है कि निट्रल मॉलिकुल होते हैं क्या बात करें अबर बात करें इसकी पानी में घुलते हैं कि नहीं तो भौता है याद रखेंगा लिए इन अर्गेनिक इसको और ने डाल दे तो नहीं गोलेगा दियार इन इन वाद करें तो भाई दे आर यह पानी में घुलते ही नहीं है they are insolubble in water but soluble in soluble in organic solvents तो अब अज़्स रूट पानी में घुलता है लेकिन organic solvents में घुलता है they are they are not soluble they are insolubble in organic solvents organic मतलब organic का मतलब भी होता है carbon carbon compound के अब जिसके करने वाल है ऐने डिक्षर में ठीक है मदब करिंगे इंशालद यह पानी में घुलेंगे और गशलबेंट में ज्यासर ईब इस ईए यू गड़ी कोड़ेंगे या इतर लिकुद्व होता है अल्कुहोल अधर में घुल जाएगा यह है बिंजीन में घुल जाएगा यह ऐग ए क्लोरोफोर तो यह इनकी में चार्ट प्रोपेटिया पज्याद रखो दैट इस एनफ अगर कोई पुछे कि इनकी मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा क्यों होती है तो आप बोलना भाई क्योंकि स्ट्रॉंग फोर्स अट्रेक्शन होता है तो इसके वजए से हमको ज्यादा इनरजी देने की बड़ी की ज्यादा हीट देने पड़ेगा इनके बॉंड को थोड़ने के लिए और आयनिक बॉंड जोता है वो स्ट्रॉंग होता है कोवैलेंट बॉंड से यह इस बात का सबूत है कि मेल्टिंग मजबूत है वह जल्दी नहीं तूटेगा कोवैलेंट बॉंड उतना ज इसे बाद आज के टॉपिक को मैं खदम करता हो क्योंकि लेक्टर बहुत बड़ा हो चुक है मैं जानता हूं लेकिन चीजों को मैंने बहुत डिटेल में एक्स्पेंट क्या होता है को वालेंट इस तरह का वीडियो आपको मिलेगा ठीक है तो बचो प्लीज आप पढ़ाई कीजिए फार दीजिए और एक्जाम में टॉप कीजिए तो मिलते हैं नेक् लगाते रहना आओ आओ शेर करें आओ आओ शेर करें बाए